This is R.K. Shukla, ex faculty for Allen Kota as well as Aakash Institute, Janakpuri, Delhi. Uh, and nowadays at Neet Vinayak YouTube channel as well as Prakhar Institute for NEET. तो बच्चों अभी हम लोग बात कर रहे हैं एन neet 2025-26 सीरीज में। अभी हम बात कर रहे हैं chemical coordination as well as integration के बारे में, और आज इसमें ये चौथा शॉर्ट वीडियो है, छोटा वीडियो है। पहले तीन शॉर्ट वीडियो में हमने बात किया इंट्रोडक्शन के बारे में, exocrine as well as endocrine gland as well as neural as neural as well as chemical control, और उसके अलावा थोड़ा सा हमने बात किया था टाइप ऑफ endocrinegland के बारे में। आज हम बात करेंगे about location of hypothalamus as well as pituitary and different type of endocrine gland. तो बच्चों पहले तो कितना, uh, कितना endocrinegland मेनली हमें स्टडी करना है उसका हम बात करेंगे, और फिर उसके बाद हम बात करेंगे कितना endocrinegland हमें स्टडी करना है उसका हम डिस्कशन करेंगे, और उसके बाद फिर हम डिस्कस करेंगे ये हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी का लोकेशन के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए बात करते हैं, समझने का प्रयास करते हैं। तो ये ये हमारा endocrine का मतलब केमिकल कंट्रोल का फोर्थ लेक्चर है। अब इसमें देखो बेटा कितना ग्लैंड हमें स्टडी करना है। सबसे पहले हमें देखना है जिन ग्लैंड का endocrinegland का हमें स्टडी करना है, तो इसमें देखो सबसे पहले हम बात करेंगे किसके बारे में, the hypothalamus. Hypothalamus के बाद हम बात करेंगे द पिट्यूटरी ग्लैंड, और पिट्यूटरी के बाद हम बात करेंगे the pineal gland, and all of them are associated associated from brain. याद रखना ये तीनों हमारी मेन endocrinegland हैं, और किससे एसोसिएटेड है, ये ब्रेन से एसोसिएटेड है। उसके बाद the thyroid gland, then parathyroid, और ये दोनों ग्लैंड कहाँ पाई जाती हैं, ये दोनों ग्लैंड हमारी नेक पर पाई जाती है, इस बात को याद रखना। फिर यहां से हम बाग यहां से आगे बढ़ेंगे, थाइमस। थाइमस कहाँ पर है? थाइमस ग्लैंड हमारी आ, थोरेक्स में। फिर एब्डो एड्रीनल ग्लैंड, एड्रीनल ग्लैंड कहाँ पाई जाती है? ये हमारी किडनी में पाई जाती है, इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। और पैंक्रियास, हमारे पैंक्रियास के बारे में याद रखना है, पैंक्रियास कहाँ पर पाया जाता है? पैंक्रियास हमारे स्टमक और ड्यूडेनम के बीच में, मतलब अगर इसका लोकेशन का आप बात करोगे तो ये हमारे, अगर इसका लोकेशन का आप बात करोगे तो ये हमारे एब्डोमिनल कैविटी में हो जाता है, ठीक है। और फिर उसके बाद टेस्टिस, ये एक्स्ट्रा एब्डोमिनल है। और फिर ओवरी। इतना endocrine ग्लैंड का हमें कुल मिलाकर स्टडी करना है। अब सबसे पहले हमें बात करना है किसके बारे में? सबसे हमें, सबसे पहले हमें जिस ग्लैंड को समझना है, कौन सा ग्लैंड समझना है? हाइपोथैलेमस। सबसे पहले हम बात करेंगे hypothalamus as well as pituitary, इन दो ग्लैंड के बारे में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले इनका लोकेशन हम समझ लें, और इनका लोकेशन समझने के लिए हमें थोड़ा सा ब्रेन का पार्ट को समझने की जरूरत है। तो बच्चों याद रखना, हमारा ब्रेन कुल मिलाकर तीन पार्ट से बना हुआ है। फोर ब्रेन, फोर ब्रेन के बाद में आ जाता है मिड ब्रेन, और मिड ब्रेन के बाद में आ जाता है हाइंड ब्रेन। ये तीन पार्ट कुल मिलाकर हमारे ब्रेन में, ठीक है। मिड ब्रेन और, uh, as far as question of chemical coordination and control is there, nothing we have to do with mid brain as well as hind brain. तो हम किसकी बात करेंगे? हम फोर ब्रेन की बात करेंगे, ठीक है। Forebrain is consist of two part. First part of forebrain is called as cerebrum. Cerebrum का भी endocrine एक्टिविटी से कोई लेना देना नहीं है। And the second part is called as diencephalon. Second part क्या कहलाता है? डाइंसेफेलॉन कहलाता है। Diencephalon is, uh, deeply concerned with endocrine activity. याद रखना ये फोर ब्रेन का पार्ट है और इसका endocrine एक्टिविटी से लेना देना है, इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। देखो अभी डायग्राम भी हम देखेंगे, बट पहले ये समझ लो कि डाइंसेफेलॉन का जो सेंट्रल पार्ट है, this is called as thalamus. इसका जो बीच का पार्ट है ये क्या कहलाता है? थैलेमस कहलाता है, ठीक है।
डाइंसेफेलॉन का जो फ्लोर है, याद रखना इसका जो फर्श है वो क्या कहलाता है? हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस अपने आप में endocrine ग्लैंड है, याद रखना, और मेन endocrine ग्लैंड है। और ये क्या कहलाता है? मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड, याद रखना। क्या कहलाता है? मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड कहलाता है। और हाइपोथैलेमस से ओरिजिन होता है पिट्यूटरी का, याद रखना। और ये पिट्यूटरी क्या कहलाता है? मास्टर ग्लैंड। क्या कहलाता है? ये मास्टर ग्लैंड कहलाता है। तो याद रखना डाइनसेफेलॉन का फ्लोर क्या है? हाइपोथैलेमस। और हाइपोथैलेमस खुद कहलाता है मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड। ये पूरे endocrine system को कंट्रोल करता है। और हाइपोथैलेमस से ओरिजिन होता है पिट्यूटरी का, और पिट्यूटरी क्या कहलाता है? Master gland. It also control entire endocrine system, ठीक है। और डाइंसेफेलॉन का जो रूफ है, इसकी जो छत है, याद रखना, डाइंसेफेलॉन का रूफ क्या कहलाता है? एपीथैलेमस। ये एपीथैलेमस कहलाता है। और एपीथैलेमस से ओरिजिन होता है पीनियल का, and pineal is considered as, pineal melatonin hormone का सीक्रेशन करता है, जो कहलाता है hormone for day night cycle और डायर्नल रिदम। तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि डाइंसेफेलॉन का कितना बड़ा रोल है endocrine system में। इसमें, अ, तीन ग्लैंड, तीन endocrine ग्लैंड पाया जाता है। नंबर एक हाइपोथैलेमस, नंबर दो पिट्यूटरी और नंबर तीन पीनियल। और उसमें भी पिट्यूटरी मास्टर ग्लैंड है। और पिट्यूटरी क्या है, अच्छी तरह से याद रखना इस बात को कि उसमें भी पिट्यूटरी मास्टर ग्लैंड है और hypothalamus master of master gland है। अब जरा इन चीजों को एक डायग्राम से हम समझने की यहाँ कोशिश करते हैं। एक डायग्राम बनाएंगे और एक डायग्राम से इन चीजों को हम यहाँ समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। प्रयास नहीं करेंगे, निश्चित रूप से हम लोग समझेंगे इन चीजों को। तो देखो, अब ये हमने डायग्राम बनाया किसका, ये डाइंसेफेलॉन का डायग्राम है, ध्यान से देखना। देखो डाइंसेफेलॉन का सेंट्रल पोर्शन क्या कहलाता है? थैलेमस।
इसका फ्लोर क्या कहलाता है? हाइपोथैलेमस। डायनसेफेलॉन का जो फ्लोर है वो क्या कहलाता है? हाइपोथैलेमस। और हाइपोथैलेमस से ओरिजिन होता है पिट्यूटरी का। ठीक है, और इसका जो रूफ है वो क्या कहलाता है? एपिथैलेमस। और एपिथैलेमस से ओरिजिन होता है पीनियल ग्लैंड का। ठीक है, तो ये लोकेशन कुल मिला के हमें समझ आता है। एक छोटी सी चीज यहाँ पे और समझ लेते हैं। अगर मैं पिट्यूटरी की बात करूं, देखो ये यहाँ पर हाइपोथैलेमस है। अगर मैं पिट्यूटरी की बात करूं, then pituitary is consist of three part. देखो पहले तो पिट्यूटरी में देखो एक स्टॉक और पेडंकल है जिससे ये अटैच करता है हाइपोथैलेमस के साथ, ये स्टॉक और peduncle. Then pituitary is consist of three part. अगर आप पिट्यूटरी की बात करोगे तो ये कितने पार्ट से बना हुआ है? थ्री पार्ट से बना हुआ है। इसका जो सबसे बड़ा पार्ट है वो क्या कहलाता है? This is called a anterior pituitary और एडिनोहाइपोफाइसिस और पार्स डिस्टालिस, ये इसका सबसे बड़ा पार्ट कहलाता है। पिट्यूटरी याद रखना तीन पार्ट से बना हुआ है। दूसरा जो इसका पार्ट है ये कहलाता है पोस्टीरियर पिट्यूटरी और न्यूरोहाइपोफाइसिस और पार्स नर्वोसा। ठीक है, और इन दोनों के बीच में इसका एक छोटा सा पार्ट है, याद रखना एक छोटा सा पार्ट है पिट्यूटरी का, और ये कहलाता है इंटरमीडिएट पिट्यूटरी। तो बच्चों आज इस छोटे से वीडियो में बस इतना हमें समझना था। जैसे कि हमारी प्लानिंग है कि बहुत छोटे-छोटे वीडियो हमें बनाना है जिनमें आपका इंटरेस्ट बना रहे और चीजों को आप तैयार कर सके और हर हाल में इंटरेस्ट आपका बना रहे। अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरा प्रयास आपको आपके सिलेक्शन के करीब ले जाता है तो निश्चित रूप से आपको मेरे चैनल neet Vinayak को सब्सक्राइब करना चाहिए, शेयर करना चाहिए और अच्छे-अच्छे कमेंट करना चाहिए। Okay, all the best.